Hello students, welcome to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं एनर्जी रिसोर्सेज। तो हम बायलिंगुअल ही चलेंगे, दोनों बुक्स से हम पढ़ेंगे, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों। तो एनर्जी रिसोर्सेज को हम क्या कहते हैं बेसिकली? ऊर्जा संसाधन कहते हैं। तो एनर्जी की अगर मैं डेफिनेशन दूं तो energy is the capacity to do work. तो ऊर्जा क्या है? किसी भी कार्य को करने की क्षमता को हम क्या कहते हैं? ऊर्जा कहते हैं। तो ये जो ऊर्जा है ये किसी भी फॉर्म में हमें मिल सकती है, हीट की फॉर्म में, लाइट की फॉर्म में, साउंड की फॉर्म में, इलेक्ट्रिसिटी की फॉर्म में, मैकेनिकल की फॉर्म में या केमिकल की फॉर्म में। तो जितने भी आपके फिजिकल प्रोसेस आप देखते हो तो उसमें आप देखते हो कि एक फॉर्म एनर्जी की, यानी कि एक ऊर्जा जो है दूसरी ऊर्जा में क्या होती है, कन्वर्ट होती है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, जैसे कि आपने क्या किया, आपने फ़ैन ऑन किया। फ़ैन ऑन कैसे करते हो आप? आप क्या करते हो, इलेक्ट्रिसिटी पास करते हो, यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को आप किस में कन्वर्ट करते हो, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हो। जब आप लाइट, आप क्या करते हो, स्विच ऑन करते हो तो इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, तो जो आपका फ़ैन है वो क्या करने लग जाता है, एकदम मूव करने लग जाता है। तो वो जो एनर्जी थी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, वो किस में कन्वर्ट हो गई, आपकी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। अब आप क्या करते हो, कई बार आप भागते हो, अगर आप भाग रहे हो, रेस लगा रहे हो किसी के साथ, तो आप भागते हो, वो कैसा प्रोसेस है, वो आपका मैकेनिकल प्रोसेस है, मैकेनिकल एनर्जी लग रही है। पर धीरे धीरे आप देखते हो कि आपकी बॉडी थोड़े टाइम के बाद जब आप स्टॉप होते हो तो आपकी बॉडी हीटअप हो जाती है। तो वो जो मैकेनिकल एनर्जी थी वो किस में कन्वर्ट हो गई, वो अब आपकी कह लो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। तो जितने भी फिजिकल प्रोसेस है वो कहीं ना कहीं एक उसमें क्या होता है, एक एनर्जी से दूसरी एनर्जी में ट्रांजिशन होता है। तो अब इसका मतलब ये है कि करोड़ों सालों से, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से जो है हमारा जो इंसान है, यानी कि हम लोग, वो काफ़ी टाइम से किसके ऊपर डिपेंड करते आ रहे हैं, एनर्जी के ऊपर डिपेंड करते आ रहे हैं। अगर हमें कोई भी कार्य करना है तो हमें ऊर्जा तो चाहिए ही चाहिए। तो अगर जैसे कि जैसे कि यहाँ पे उदाहरण के तौर पे इन्होंने क्या बोला हुआ है, जैसे कि आप भोजन बनाते हो तो भोजन के लिए हमें क्या चाहिए होता है, कोयला चाहिए होता है, मिट्टी का तेल चाहिए होता है या गैस चाहिए होती है, इस तरह के ईंधन चाहिए होते हैं, और उससे क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है, तभी आप क्या बना लेते हो, भोजन बना सकते हो। तो अगर आप विद्युत एनर्जी की ऊर्जा की बात करते हो तो रेलगाड़ी, कारखाने, स्कूटर, ये सारे के सारे जो हैं इसी से ही चलते हैं, ठीक है ना। इनको चलाने के लिए, इन्हीं उपकरणों को चलाने के लिए हमें क्या चाहिए होती है, ऊर्जा चाहिए होती है, ठीक है। तो मतलब अब आज के ज़माने में हम कह सकते हैं कि ऊर्जा जो है हमारे जीवन का ज़रूरी हिस्सा बन चुका है, बन चुका है ऑफ कोर्स। तो यहाँ पे यही कह रखा है कि हमें ऊर्जा हर जगह में चाहिए, चाहे हमें हाउस होल्ड घर का कार्य करना है या एग्रीकल्चर करना है, ट्रांसपोर्ट चाहिए, इंडस्ट्री, सब में क्या चाहिए, ऊर्जा चाहिए। तो ऊर्जा सिर्फ और सिर्फ हमारे जीवन को चलाने के लिए नहीं चाहिए, but is it is important factor in economic growth and technical change. तो जितने भी आपके इकोनॉमिकल ग्रोथ है या फिर टेक्निकल चेंजेस आ रहे हैं, उसके लिए भी हमें क्या चाहिए होता है, ऊर्जा चाहिए होती है। तो अब।
बहुत सारा डिफरेंस आ जाता है एनर्जी का, ठीक है ना, energy consumption of developed and developing countries. तो बहुत जो लार्ज डिफरेंस आता है एनर्जी कंजप्शन, जो एनर्जी यूज़ हो रही है डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्री के अंदर, तो वो देखते हैं। सबसे पहले जो है हमारे पास ग्रोइंग एनर्जी नीड्स। तो अगर हिंदी में बात करूं तो इसका विषय क्या है आपके पास, ऊर्जा की बढ़ती ज़रूरतें। तो ऊर्जा की ज़रूरत क्यों बढ़ रही है? तो जैसे जैसे जो है टाइम बीतता जा रहा है कि ह्यूमन की नीड्स जो है वो भी क्या होती जा रही हैं, डेली इंक्रीज होती जा रही हैं। पहले क्या होता था, अभी की बात करूं तो मैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the inhabitants of industrialised nation consume more than two lakh calories per person per day. तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि आज के टाइम में जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है उसके अंदर जो है एक इंसान एक दिन में दो लाख से ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम कर रहा है। तो अगर इसी तरह से अगर मैं एस्टीमेट लगाऊं तो एनर्जी अगर इस तरह से एनर्जी का ग्रोथ अगर इस तरह से होता रहेगा तो आने वाले बीस सालों में आठ लाख कैलोरीज जो हैं वो एक इंडस्ट्रियलाइज कंट्री जो है हर दिन जो है कंज्यूम करेगी। यानी कि दो लाख कैलोरीज पर पर्सन का मतलब यहाँ पे ये है कि जो इंडस्ट्रियलाइज नेशन इतनी calories per person per day जो है कंज्यूम करते थे, तो आने वाले बीस सालों में ये कैलोरीज बढ़ के कितनी हो जाएंगी, आठ लाख हो जाएंगी। तो यहाँ पे अगर मैं हिंदी की बात करूँ, हिंदी में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि ऊर्जा जो है वो हमें हर चीज़ के लिए चाहिए, ठीक है ना। वर्तमान में लगभग बानवे प्रतिशत जो है ईंधन ऊर्जा की मांग को पूरा कर रहे हैं, मतलब इतनी ईंधन की ऊर्ज, उर, मतलब ऊर्जा की मांग जो है बानवे प्रतिशत पूरी हो रही है वर्तमान में। तो अगर जनसंख्या इसी तरह से बढ़ती जाएगी तो ये जो है विकास जैसे जैसे तेज़ी से बढ़ता जाएगा तो आने वाली इक्कीसवीं सेंचुरी के अंदर, इक्कीसवीं शताब्दी के अंदर जो मोटरसाइकिल्स, ये स्कूटर्स वगैरह हैं, इनकी संख्या में भी क्या होगी, वृद्धि होगी, इनकी संख्या में वृद्धि होगी तो ऊर्जा की डिमांड यानी कि ऊर्जा की मांग और और बढ़ती जाएगी। और क्या हो रहा है बेटा कि विश्व के अंदर जो है जो गरीब देश हैं बेटा वो अपनी ऊर्जा का उनका संसाधन क्या होता है बच्चे, लकड़ी होती है। तो वो क्या करते हैं, पेड़ों को काट काट के लकड़ी से ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं, पर उससे क्या हो रहा है, जो वन है, वनों की जो लकड़ियाँ कट रही हैं तो वनों का क्या हो रहा है, विनाश होता जा रहा है। तो इस तरह से जो है अगर वन वनों का विनाश हो जाएगा तो हमारी तो वनों का विनाश के कारण भूमि का कटाव होता है, तो डिफॉरेस्टेशन का कारण भी ये बनेगा। तो अब हम करते हैं टाइप्स ऑफ एनर्जी रिसोर्सेज। तो अभी हमें ग्रोइंग एनर्जी नीड्स तो पता लगी, अब एनर्जी यानी कि ऊर्जा जो है वो उसे हम जो है एक फ्यूल की तरह भी हम यूज़ करते हैं। तो एनर्जी जो है रिसोर्सेज जो है वो दो तरह से क्लासीफाइड है आपकी, renewable energy resources and non renewable energy resources. तो अगर मैं हिंदी में आपको बताऊं तो ऊर्जा स्रोतों का वर्गीकरण क्या है, दो हैं, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत और अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत। तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत अभी हम पढ़ेंगे।
तो जो आपका नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत क्या है बेटा, कि it is a natural resource which can replenish with the passage of time. तो ये क्या है, एक तरह की नेचुरल रिसोर्स है जो कि आने वाले टाइम में क्या कर सकते हैं हम, इसे दोबारा से प्राप्त किया जा सकता है। So they are inexhaustible and can be produce to can be use to produce the energy again and again and this include wind, solar. तो यहाँ पे क्या कह रखा है, ये जो एनर्जी है इसको हम बार बार जो है यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है सूरज की रोशनी, सूरज की रोशनी हमें क्या है, this is called solar energy. तो विंड कभी ख़त्म नहीं होगी, ठीक है ना। तो इनको हम जो है बार बार हम यूज़ कर सकते हैं। तो वाटर भी आपका जो है रिन्यूएबल रिसोर्सेज में आता है, और ओशियन, बायोमास एनर्जी, ये सारी कैसी हैं आपकी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत, ठीक है। उसके बाद है, अब हम पढ़ते हैं सो अन नवी अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत की बात करूं तो ये जो है इनको हम बार बार प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। So that is non renewable energy source, यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। तो ये जो ऊर्जा स्रोत होते हैं इनको जब एक बार समाप्त हो गए ना तो इनकी मात्रा सीमित होती है, एक बार समाप्त हो गए हम इसे दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है ना। जैसे आपकी ईंधन है, ठीक है। तो अभी जो हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज ही पढ़ेंगे, तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज में आज जो हम कवर करने वाले हैं वो आपका सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, ये सब कवर करके चलेंगे। तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होते हैं, नवकरणीय ऊर्जा स्रोत, जिनको हम बार द्वारा से जो है जिनको हम प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे पास है सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी जो है वो हमारे पास अबंडेंट में प्रेजेंट है। देखो सन की रोशनी कभी ख़त्म नहीं होती, वो अबंडेंट में ही प्रेजेंट है, ठीक है। और क्या कह रखा है कि and has been harnessed by human since, तो आ, हम आज तक जो है जो है इसका यूज़ करते आ रहे हैं, ठीक है ना, काफ़ी टाइम से। तो सन जो है हमें कम से कम जो है मोर देन टेन थाउजेंड टाइम्स जो है एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो तो इतनी एनर्जी जो है ह्यूमन्स यानी कि हम लोग जो है यूज़ कर रहे हैं, और जो कि अगर हम बात करें almost twice the amount of energy that will ever be obtained from all the plants non renewable resources. तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि ये जो एनर्जी है, जो सोलर एनर्जी है, वो कम से कम आप ये कह सकते हो कि दो गुनी ज़्यादा है जितनी भी हमारे पास प्लांट से जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज मिलती हैं उससे दो गुना ज़्यादा ये एनर्जी है हमारे पास। तो सोलर पावर की एनर्जी जो है उसको हम कहाँ यूज़ करते हैं, हम सोलर एनर्जी को हम जो है सनलाइट को किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, हम इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। फोटोवोल्टिक सेल आजकल बनने लग गए हैं, और आप देखते होगे कि कई बार हम क्या करते हैं, सोलर पावर सिस्टम्स लगे होते हैं, वो क्या करते हैं कि सारी सनलाइट को जो है एक स्मॉल बीम के अंदर जो है कह लो कि फोकस में ले आते हैं। जैसे ये सारी यहाँ पे सोलर पैनल्स बने हुए हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे सोलर पैनल्स क्या है बच्चे, छोटे छोटे जो है फोटोवोल्टिक सेल हैं, जिनको हमने जोड़ के क्या बनाया हुआ है, सोलर पैनल बनाया हुआ है। इनका काम क्या होता है कि जो सूर्य की रोशनी आ रही है इसको कैद कर लेना, और इसको कैद करने के बाद मतलब यहाँ पे इतनी एनर्जी जो है ये स्टोर कर लेता है कि जो स्ट्रीट लाइट्स हैं आजकल इसी से ही क्या करती हैं, चल जगती हैं। तो आप देखते होगे बेटा कि आप आजकल जो है स्ट्रीट लाइट के ऊपर सोलर पैनल, छोटे छोटे पैनल्स लगे होते हैं, वो क्या करते हैं, सूरज की रोशनी से ही जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। तो इनका हम यूज़ जो है सोलर पैनल्स का यूज़ हम जो है इलेक्ट्रिसिटी रन करने में भी काम कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे सोलर पैनल्स का काम काफ़ी काम है बेटा। सोलर पैनल सोलर की एनर्जी से जो है उसका यूज़ करते हैं सोलर कुकर्स बनाने में, हम उससे खाना को भी गर्म कर सकते हैं आपका, ठीक है ना। सोलर वाटर हीटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारा उपयोग है आपका सोलर एनर्जी का। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो सूरज की रोशनी जो है सोलर पैनल पे पड़ेगी, इसको हम स्टोर करते हैं और इसको किस में कन्वर्ट कर देते हैं बच्चे, तो इलेक्ट्रिक करंट में, यानी कि चार आपका कह लो कि जो हमारे हम वो रन करवाते हैं ना, जैसे स्ट्रीट लाइट्स हो गई हैं इस तरह से। तो यहाँ पे जो करंट है उसको चार्ज कंट्रोलर में डालते हैं, उससे हम बैटरी सिस्टम भी का भी काम कर सकते हैं, बैटरीज भी अप्लाई कर सकते हैं, और बैटरीज का सिस्टम से भी हम आगे क्या बना सकते हैं, इन्वर्टर। तो कई बार बच्चे आपने देखा होगा आजकल लोग क्या करते हैं, सोलर पैनल्स लगवाते हैं घरों में, तो उसका उससे क्या करते हैं, उससे काफ़ी बेनिफिट होता है। तो सोलर पैनल से क्या होता है कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी कम आता है और आपका जो है काफ़ी हेल्पफुल रहता है, ठीक है। एनर्जी मतलब इतनी स्टोर कर लेता है कि पूरे दिन जो है आपकी लाइट्स कभी नहीं जाएंगी। तो सोलर पैनल्स तो काफ़ी हेल्पफुल है, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चे आपका विंड एनर्जी। विंड एनर्जी क्या होती है, यानी कि वायु ऊर्जा। वायु ऊर्जा का कहाँ यूज़ करते हो, तो विंड एनर्जी का भी हम जो है काफ़ी यूज़ करते हैं, क्योंकि ये क्या करता है बच्चे, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए हेल्पफुल है। तो विंड जो है, विंड टर्बाइंस बच्चे बड़े बड़े ना एक टर्बाइंस लगे होते हैं, ठीक है। ये एक तरह से ना विंड मिल्स लगे होते हैं काफ़ी। विंड मिल्स क्या करते हैं बच्चे, जो आपकी हवाएं चलती हैं ना, तेज़ हवाएं, तो विंड मिल्स वो घूमते हैं, वो घूमते हैं आगे फर्दर जो है टर्बाइन रन होता है, और टर्बाइन रन करने के बाद जो है आपकी विंड एनर्जी किस में कन्वर्ट हो जाती है, आपकी मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट हो जाती है, और फिर उस पावर को हम आगे फर्दर यूज़ कर लेते हैं बच्चे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, देखो यहाँ पे ये देख रहे हो बच्चे, ये एक्चुअली में आपका विंड मिल है, ठीक है ना। ये जो है ना ये फैंस होते हैं, तो ये फैंस बहुत तेज़ी से घूमते हैं, तो जो बहुत तेज़ी से घूमते हैं ना, सो ये मैकेनिकल पावर क्रिएट करते हैं, और ये पावर जो क्रिएट होती है ना विंड टर्बाइंस, ये फर्दर जो हम यूज़ करते हैं जो घरों में इलेक्ट्रिसिटी पास करने के लिए। तो यहाँ पे ये देख रहे हो, यहाँ पे ये विंड मिल है, ये विंड मिल बना हुआ है, यहाँ पे ये फैंस हैं, ये बहुत जब हवाएं चलेंगी तो बहुत तेज़ी से घूमेगा। तो यहाँ पे ये जनरेटर लगा हुआ है, ये पावर केबल्स हैं, जिनकी जो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, ठीक है ना, वो ट्रांसफार्मर में जाएगी, फिर आगे फर्दर जो है यूज़ होगी। तो ये टर, विंड टर्बाइंस का काम क्या होता है कि जो एनर्जी आ रही है वो वो जो विंड जो वायु आ रही है वो क्या करती है, दो या तीन ब्लेड्स जो लगी होती हैं ना, तो मतलब मैंने आपको बताया था ना इस तरह के पंखे टाइप, पंखड़ी टाइप, ठीक है ना। तो ये जो ब्लेड्स होती हैं ना, इनको क्या करती है, रोटेट करती हैं, ठीक है ना। तो ये जो रोटर है, ये जो रोटर है, ये फर्दर किससे कनेक्ट होता है, आपका मेन शाफ्ट से कनेक्ट होता है, और वो क्या करता है, जो जनरेटर है उसे स्पिन करता है और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। तो विंड टरबाइन जो है काफ़ी अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो कैप्चर कर लेते हैं। सो इनकी जो हाइट की अगर मैं बात करूँ, इन इन टरबाइंस की जो हाइट होती है वो काफ़ी बड़ी होती है, हंड्रेड फीट से भी ज़्यादा होती है हमारे ग्राउंड से, ठीक है। तो अगर कम हवाएं भी चल रही हैं या तेज़ वाली हवाएं भी चल रही है तो इनका ये बेनिफिट उठाते हैं ये लोग, ये विंड मिल्स, ठीक है ना। तो विंड टरबाइंस जो है बेसिकली क्या करते हैं, घरों में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का काम करते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी है क्योंकि ऊर्जा का ये वाला स्रोत भी कभी ख़त्म होने वाला नहीं है हमारा। अगला देखो बच्चे, हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी, ठीक है, या फिर आप कह लो हाइड्रो पावर। तो हाइड्रो पावर जो है बेसिकली क्या होती है, ये भी क्या करते हैं, इसको हम हिंदी में बात करें तो उसको कहते हैं जल विद्युत ऊर्जा। जल विद्युत ऊर्जा का काम क्या होता है कि ये जैसे कि आपने देखा होगा ना कि भाखड़ा नांगल डैम्स लगे हुए हैं, तो ये इनका बहुत ही कहते हो इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल है। तो इसमें क्या होता है कि इस ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए पानी को बहुत भारी मात्रा से पहाड़ों में डैम लगाकर रोक लिया जाता है। फिर इस पानी को ऊंचाई, तो देखो पहले हम क्या करते हैं कि बहुत सारा जो पानी है उसको जो है डैम में रोक लेते हैं, ठीक है ना। तो डैम के बाद क्या करते हैं, फिर इन्हीं पानी को हम जो है बहुत ऊंचाइयों से छोड़ते हैं नीचे, और जब बहुत ऊंचाइयों से छोड़ते हैं ना तो क्या हो जाता है कि उसमें नीचे ना बहुत दो तीन टरबाइनें लगी हुई हैं, जब वो टरबाइनें घूमती हैं तो उससे क्या पैदा होती है, बिजली पैदा होती है। तो यहाँ पे जो है भारत में इसके अलावा जैसे हीराकुंड और नागार्जुन सागर, ये सारे इसके मतलब ये उदाहरण हैं इसके, ठीक है ना। तो ये जो बांध है इनका ये जो है फ़ायदा उठाया जाता है, ठीक है ना। इस तरह से फ़ायदा उठाया जाता मतलब इनसे जो है हमें ऊर्जा मिलती है, ऊर्जा से हमें क्या मिलती है, इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, ठीक है। तो बांधों का काम ये भी होता है कि बाढ़ को निरंतर करना। हमारे पास क्या आती है, हाइड्रो पावर, ठीक है ना। हाइड्रो पावर का काम क्या है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करना, जैसे कि जब बहुत तेज़ी से जो है वाटर जो है यानी फ्लोइंग वाटर जो है, या आप कह सकते हो बहुत तेज़ी से जब पानी नीचे गिरता है। तो दो तरीके हैं हमारे पास, एक तो क्या कह सकते हैं कि डैम लगा के डैम में हम पानी स्टोर करते हैं, जो मैंने आपको बता दिया, फिर उसको रिलीज़ किया जाता है किसी हाइट से और फिर वो जो है टरबाइन को रोटेट करता है और हमें क्या मिल जाता है, इलेक्ट्रिसिटी। और एक और मेथड क्या है, रन ऑफ हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। तो इसमें क्या होता है कि जो मान लो जो जो रिवरों का पानी आ रहा है ना, नदियों का पानी, ठीक है, तो वो जो पानी आ रहा है उसको हम स्टोर करते हैं, ठीक है। फिर रन ऑफ रिवर, ठीक है ना, द एनर्जी, ये क्या मेथड क्या करता है कि जो kinetic energy of flowing rivers without, तो ये क्या करता है, वही जो नदियों का पानी आ रहा है उसे स्टोर करता है। फिर ये जो रनिंग वाटर है ना, इसको हम क्या करते हैं, इसको हम फर्दर जो है ये जो पानी आ रहा है, ठीक है ना, जो रनिंग वाटर है, इसको हम फर्दर जो है रिवर्स में से पास रिवर की तरफ डायरेक्ट कर देते हैं, और फिर जब वो नीचे गिरते हैं तो उससे जो है क्या करते हैं, हाई हाउस में क्या हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है ना। तो ये जो नीचे गिरेंगे यानी कि फोर्स जो बहुत ज़्यादा तेज़ी से जब पानी नीचे गिरेगा तो जो टरबाइन है उसको हम रोटेट कराते हैं, स्पिन करेगा, स्पिन करेगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो यहाँ पे एक बना भी रखा है थोड़ा सा, ठीक है ना। तो ये रिजर्वायर है, ठीक है, ये पेनस्टॉक टरबाइन रोटेट करेगा तो जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। तो रिवर का वाटर भी सेम ऐसी फ्लोइंग वाटर को हम नदियों से आगे भेजते हैं तो वो उसका काम भी क्या होता है, टरबाइन को रोटेट करना। नेक्स्ट है हमारे पास जियोथर्मल एनर्जी। जियोथर्मल एनर्जी को आप कहते हो भू भूतापीय ऊर्जा, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो गर्म पानी है उसको वो काफ़ी मतलब इम्पोर्टेंट साधन है, ठीक है ना। गर्म पानी से ही हमें ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो गर्म पानी कह सकते हो भूतापीय ऊर्जा, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो हमारी पृथ्वी के अंदर से जो गर्म पानी जो निकलता है वो बहुत तेज़ी से निकलता है, तो इसके कारण जो है क्या निकल हम जो है ये जो बहुत तेज़ी से निकल रहा है गर्म पानी, इससे हम क्या करते हैं, फर्दर टरबाइंस लगा के जो है उसको रोटेट करते हैं, टरबाइंस को रोटेट करते हैं तो हमें क्या मिलती है, बिजली प्राप्त होती है। तो भारत के अलावा विश्व के अन्य विकसित देशों में भूतापीय ऊर्जा का उपयोग विभिन्न विकास कार्यों के लिए किया जाता है। तो इसका उपयोग जो है काफ़ी चीज़ों के लिए भी किया जाता है। है बेटा कि जो है जो पानी, गर्म पानी जो बहुत तेज़ी से हमारे अर्थ से निकलता है उसको हम आगे यूज़ करते हैं टरबाइंस रोटेट करने के लिए। अब देखो हमारे जो अर्थ के गर्भ में ना ये क्या होता है बच्चे, बहुत ज़्यादा जो है मोल्टन रॉक पाई जाती है जिसको हम कहते हैं बच्चे मैग्नीश मैग्मा, ठीक है। और ये जो है ये जो है heat is constantly produce there, तो इसमें ना बहुत हीट जो ऑलरेडी प्रोड्यूस होती है क्योंकि कुछ ऐसे नेचुरल रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं जैसे यूरेनियम, पोटेशियम, तो हीट जो है बहुत ज़्यादा जो है अर्थ के अंदर पाई जाती है, ठीक है। इस हीट का जो हम यूज़ करते हैं फर्दर जो है आपको बताया मैंने कि जो पावर स्टेशंस लगे हुए हैं, ठीक है, तो ये जो है ही इस हीट का हम यूज़ जो है एज अ एनर्जी सोर्स हम करते हैं, ठीक है ना। काफ़ी from large and complex power station to small and relatively small simple pumping systems. तो ये जो हीट एनर्जी है वो आपकी क्या कहलाती है, जियोथर्मल एनर्जी। तो ये जो, जो भी गर्म पानी होता है वो उसको हम यूज़ करते हैं फर्दर, जो मैंने आपको बताया कि जो गर्म पानी है वो बहुत तेज़ी से निकलता है और उसका हम यूज़ करते हैं टरबाइंस रोटेट करने के लिए। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं ड्राई स्टीम पावर प्लांट। तो यहाँ पे क्या होता है, जो स्टीम है यानी कि जो स्टीम है उसको हम क्या करते हैं, अंडरग्राउंड वेल्स में से पास करते हैं जो कि पावर प्लांट से लगे हुए हैं, ठीक है ना। तो पावर प्लांट के अंदर जो अंडरग्राउंड वेल्स हैं उसमें से हम स्टीम को पास करते हैं और वो स्टीम क्या करती है, टरबाइन को रोटेट करती है। तो इसको हम क्या कहते हैं बच्चे, द गीजर्स, ठीक है ना। तो अंडरग्राउंड रिसोर्सेज ऑफ स्टीम, ठीक है ना। तो गीजर्स जो लगे होते हैं यूनाइटेड स्टेट के अंदर कैलिफोर्निया में, तो ये एक तरह का ये भी कह सकते हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी किसके अंदर आ जाता है आपका जियोथर्मल एनर्जी में। एक और तरह से क्या है, फ्लैश स्टीम पावर प्लांट्स। इसमें क्या होता है कि हम फ्लैश स्टीम जो पानी जो भाप बनी हुई है, ठीक है ना, क्योंकि हॉट वाटर है तो हॉट वाटर से क्या निकलेगी, स्टीम निकलेगी, उसको हम फर्दर जो है जियोथर्मल रिजर्वॉयर्स के अंदर जो है पानी को हम हीट करते हैं इस टेम्परेचर से ज़्यादा तक, 360 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा, यानी कि 182 डिग्री फ़ारेनहाइट पे हम रखते हैं वाटर को, और इस हॉट वाटर को फिर बहुत तेज़ी से जो है गिराते हैं, तो सरफेस पे रन करते हैं। तो उससे क्या हो जाता है कि जो सरफेस का प्रेशर है वो कम हो जाता है, तो उसकी वजह से जो है हमारी जो वाटर होता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है बच्चे, स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। फिर इस इसकी वजह से जो है इसको हम कहते हैं बच्चे बहुत ज़्यादा जो स्टीम हमें मिली है उसको कहते हैं ब्लास्ट ऑफ स्टीम, और इस स्टीम को हम वाटर से सेपरेट कर लेते हैं और फर्दर इसको क्या करते हैं, टरबाइन रोटेट करने के लिए हेल्प करते हैं, तो जिससे हमारी इलेक्ट्रिसिटी आती है। बाइनरी साइकिल पावर प्लांट में क्या होता है, हॉट वाटर को हम हीट एक्सचेंजर में से पास करते हैं। इसका काम क्या होता है कि where where it heats the second liquid. देखो अब हॉट वाटर लिया, उसको हीट एक्सचेंजर में से पास किया, इसका काम क्या होता है, जैसे ठंडा पानी है ना तो गर्म पानी डालेंगे तो ठंडा जो अगर मान लो नॉर्मल वाटर है वो हीटअप हो जाएगा, तो वो जो सेकंड लिक्विड है वो हीटअप हो जाता है। जैसे आइसोब्यूटेन लिया हुआ है यहाँ पे, तो सेकंड लिक्विड हमने आइसोब्यूटेन लिया हुआ है, तो आइसोब्यूटेन जब बॉयल होने लग जाता है, ठीक है, at a temperature, at a lower temperature than water, so it is easily, तो उस आइसोब्यूटेन जैसे बहुत ही कम टेम्परेचर पे ना वाटर को जैसे हीटअप होने के लिए, स्टीम बनने के लिए हंड्रेड डिग्री सेल्सियस चाहिए, आइसोब्यूटेन जो है इसको कम टाइम चाहिए, कम टेम्परेचर चाहिए, तो ये इजीली स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। फिर इस स्टीम को हम फर्दर जो है टरबाइंस रोटेट करने में यूज़ करते हैं। तो बाइनरी साइकिल पावर प्लांट कहा जाता है। तो यूएसए, जापान, इन सब में जो है हम यही यूज़ करते हैं। तो एक और देख लेते हैं tidal energy. So tidal power जो है उसको हम कहते हैं tidal energy is a form of hydro power that convert energy of tides into a useful power. तो इसमें क्या होता है, टाइडल एनर्जी का हम यूज़ करते हैं। ये क्या करता है कि जो बहुत तेज़ी जो हाइड्रो पावर्स निकल रही हैं उससे क्या करता है, ये एक तरह का हाइड्रो पावर है जो कि क्या करता है, जो टाइड्स हैं उसको एक यूज़फुल एनर्जी की में कन्वर्ट कर देता है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी में। सो टाइड एनर्जी का यूज़ हम किया जाता है टाइड एनर्जी जनरेटर्स में, ठीक है ना। तो टाइड एनर्जी जो है is produce through the use of tide energy generators. So Hindi में अगर मैं देखूँ इसको क्या कहते हैं, ज्वारीय ऊर्जा। सो हिंदी में इसे क्या कहते हैं, ज्वारीय ऊर्जा। समुद्र से उत्पन्न होने वाले ज्वार भाटे द्वारा जल के ऊपर नीचे बढ़ने व गिरने से अर्जित होने वाली ऊर्जा को ज्वारीय ऊर्जा कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या कह रखा है, जो समुद्र से जो है ज्वार भाटे निकलते हैं उससे जो है जल ऊपर नीचे, यानी कि जो वेव्स की हम बात कर रहे हैं, जल ऊपर नीचे होता है, नीचे गिरता है, तो उससे जो है जो ऊर्जा प्रोड्यूस होती है उसको हम क्या कहते हैं, ज्वारीय ऊर्जा। तो जब यह समुद्री जल तरंगे अपनी औसत ऊंचाई से, अब देखो जो समुद्र से तो वेव्स निकलती हैं, जब उस वेव्स की जो है उस आ, मतलब एक एवरेज ऊंचाई से जब ज़्यादा हो जाती हैं तो ये ज्वारीय बाँध बनाकर उसकी सहायता से विद्युत का तो यहाँ से हम क्या करते हैं, फिर ज्वारीय बाँध बनाकर जो है इस इसकी विद्युत का हम जो है इसकी सहायता से विद्युत का उत्पादन कर सकते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में इस तरह से। सो भारत में जो है ज्वार क्षमता लगभग जो है 2000 से 3000 मेगावाट बिजली पैदा करने की क्षमता है। तो यहाँ पे क्या कह रखा है कि 2000 से 3000 मेगावाट हम बिजली जो है पैदा कर सकते हैं टाइडल एनर्जी की मदद से, यानी ज्वारीय ऊर्जा की मदद से। तो भारत के कई सुंदरवन और कच्छ की खाड़ी, ये सारे जो हैं इससे संभावित क्षेत्र हैं और जहाँ पर ज्वारीय ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। तो ये कुछ रीज़न ऐसे हैं जहाँ पे हम ज्वारीय ऊर्जा का यूज़ कर सकते हैं। देखो पता क्या होता है कि ना जैसे कि ना जहाँ पे टाइड्स आती हैं ना, जहाँ पे वेव्स आती हैं बहुत लंबी लंबी, तो हम क्या करते हैं वहाँ पे नीचे अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड वाटर के अंदर जो है हम क्या लगाते हैं, ये लगा देते हैं टरबाइंस। तो जैसे ही टाइड्स आती हैं तो ये टरबाइन रोटेट करता है, रोटेट करेगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। फिर टाइड्स जब जाएंगी तब भी क्या होगा, टरबाइन रोटेट करेगा तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो ये भी हमारे पास ये कह सकती हो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट हमें जो है इलेक्ट्रिसिटी का हमें इससे मिलता है। तो ये ज़्यादातर क्योंकि ओशियंस के अंदर ओशियंस का साइज़ बहुत बड़ा है, तो इस करके जो है ज़्यादा टाइड्स और हमें क्या मिलेगा, ज़्यादा एनर्जी हमें मिलेगी। तो अभी के लिए इतना ही। अगली बार हम करेंगे नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, और इसी के ही हमारे दो पार्ट और रह गए, ओशन थर्मल एनर्जी और बायो एनर्जी, ठीक है। तो उसका और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हम नेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो अभी के लिए thank you so much. Subscribe and share my channel for more.